हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं स्कॉलरशिप एग्जाम का पेपर वन और उसमें हम सेक्शन टू जो कि मैथमेटिक्स है वो हम सॉल्व करने वाले हैं। देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है वो हम वहां से स्टार्ट करते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स से लेके थर्टी फाइव तक का मतलब टोटल टेन क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में हमें दिया हुआ है factors of a polynomial are x minus seven, x minus eight, find the polynomial. तो हमें यहाँ पे पॉलिनोमियल के फैक्टर्स गिवन है, तो ये फैक्टर्स के हेल्प से हम उनका एग्जैक्ट पॉलिनोमियल कौन सा है वो फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे हमें फोर ऑप्शंस गिवन है। तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं, फिर देखते हैं कि हमारा जो आंसर आएगा वो कौन से वाले ऑप्शन से मैच कर रहा है।
देखो इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। पहले ये x को हम यहाँ पे x minus eight से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ये माइनस सेवन को हम x minus eight से मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलो ये लिख लेते हैं। ये क्या हो जाएगा, x जिसको हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं x minus eight से, उसके बाद यहाँ पे है हमारे पास माइनस सेवन और माइनस सेवन को भी हमें मल्टीप्लाई करना होगा x minus eight में। इस तरह से सॉल्व करना हमने ऑलरेडी सेवन स्टैंडर्ड में देखा है। तो चलो एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं मल्टीप्लीकेशन। x से x को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, x square minus x में हमने एट को मल्टीप्लाई किया तो वो कितना हो जाएगा, एट एक्स। नाउ ये माइनस सेवन को हम x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस सेवन एक्स और ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस सेवन एट जा हो जाएगा फिफ्टी सिक्स इक्वल्स टू ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो एट और सेवन को हम ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा फिफ्टीन एक्स। और देखो यहाँ पे माइनस माइनस है बट बिगर नंबर के साथ यहाँ पे माइनस साइन लगा हुआ है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये माइनस होगा, मतलब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो हम यहाँ पे एडिशन करेंगे बट साइन हम यहाँ पे बिगर नंबर का लगाते हैं। और कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि x और x है तो एक्स स्क्वायर लिख देते हैं, तो वैसा नहीं करना है। x और x का जब मल्टीप्लीकेशन होता है तब वो एक्स स्क्वायर होता है। यहाँ पे जब हम एडिशन करते हैं या सब्ट्रैक्शन करते हैं तो वो नंबर को हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन करते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या बाकी है, प्लस फिफ्टी सिक्स।
तो हमें आंसर मिल गया है x square minus fifteen x plus fifty six. तो चलो चेक कर लेते हैं ये कौन से वाले ऑप्शन के साथ मैच कर रहा है। आप देख सकते हैं कि हमें जो आंसर मिला है वो ऑप्शन थ्री के साथ मैच कर रहा है। तो अब हम आंसर कैसे लिखेंगे, ट्वेंटी सिक्स नंबर में जाएंगे और वहां पे हम देखेंगे जो थर्ड वाला सर्कल है उसको हम डार्कन करेंगे। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, रीना हैड सम फ्लावर्स, मतलब रीना के पास कुछ फूल हैं।
She prepared garlands from them. तो उन फूलों से उसने क्या बनाई, कुछ मालाएं बनाई। मालाओं का मतलब गार्लैंड्स हुआ। When she made every garland of 12 flowers, she was left with 11 flowers. तो अगर उसने वन गार्लैंड को बनाने के लिए 12 फ्लावर्स यूज किए तो उसके पास 11 फ्लावर्स बच गए। ये हो गई फर्स्ट कंडीशन। अब हम आते हैं सेकेंड कंडीशन में, जहां पे हमें क्या दिया हुआ है, if she had used 16 flowers for each garland then she would have left with 15 flowers. अगर उसने ईच मतलब वन माला को बनाने के लिए 16 फ्लावर्स को यूज किया तो उसके बाद लास्ट में उसके पास 15 फ्लावर्स बच गए। If she had used 18 flowers for each garland, then she would have left with 17 flowers. अगर उसने वन गार्लैंड को बनाने के लिए 18 फ्लावर्स यूज किया तो लास्ट में उसके पास 17 फ्लावर्स बच गए। Find the minimum number of flowers that she may have. मतलब उसके पास कम से कम कितने फूल होंगे वो हमें पता करना है। तो यहाँ पे हमें 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो हमें ये तीनों कंडीशन को साथ में लेना है और एवरी ऑप्शंस को हमें वन बाय वन चेक करना है और देखना है कि कौन सा इसमें करेक्ट आंसर होगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना।
अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 में। तो यहाँ पे सपोज हम करते हैं कि minimum number of flowers x है, तो ये हो जाएगा let the number of minimum flowers be x. तो, तो अभी हमारे पास कितने ऑप्शन है, 4 ऑप्शन है, ठीक है। पहला ऑप्शन हमारे पास क्या है, 161 है। सेकेंड ऑप्शन हमें गिवन है 155, थर्ड ऑप्शन हमें गिवन है 143 और फोर्थ ऑप्शन हमें गिवन है 145। अभी देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें वन बाय वन ये चारों नंबर को चेक करते जाना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इक्वेशन क्रिएट करना होगा। मतलब हमारे पास 3 कंडीशन है जो क्वेश्चन में दी हुई है, तो हम यहाँ पे 3 इक्वेशंस क्रिएट करते हैं।
तो इसमें जो सबसे पहला इक्वेशन होगा वो क्या हो जाएगा कि x suppose minimum number of flowers है और अगर उसने 12 फ्लावर्स यूज किए, जो हमें क्वेश्चन में गिवन है कि 12 फ्लावर्स यूज किए और p हमने लिया नंबर कि p नंबर ऑफ गार्लैंड बनी, तो उसके पास 11 फ्लावर्स लेफ्ट थे। ये सिचुएशन हमें गिवन थी। सेकेंड सिचुएशन हमें गिवन है कि x इक्वल्स टू अगर उसने 16 फ्लावर्स यूज करके q नंबर ऑफ गार्लैंड्स बनाए जिससे उसके पास 15 फ्लावर्स लेफ्ट हुए।
थर्ड कंडीशन में हमें गिवन है कि अगर उसने 18 फ्लावर्स यूज करके आर नंबर ऑफ फ्लावर्स बनाए तो उसके पास 17 फ्लावर्स लेफ्ट हुए। सो थ्री कंडीशंस के अकॉर्डिंग थ्री इक्वेशंस बन गए हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं इनको वन बाय वन चेक करना।
तो सब तो सबसे पहले हम 161 लेते हैं और अलग अलग सिचुएशन में इसको चेक करते हैं कि ये सारे क्राइटेरियाज में फुलफिल हो रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे फर्स्ट सिचुएशन में क्या लिया कि हमने समझा कि अगर मिनिमम नंबर ऑफ फ्लावर्स जो है वो 161 है सपोज, तो ये हमने इक्वेशन में इसको पुट किया तो ये हो जाएगा 12p प्लस 11, तो ये हो जाएगा 161, ये हो जाएगा माइनस इलेवन इक्वल्स टू twelve P. इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, इसको हमने माइनस किया तो हमें मिला 150 इक्वल्स टू ट्वेल्व पी। अब हम यहाँ पे p की वैल्यू निकाल लेते हैं, p इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 150 अपॉन ट्वेल्व। जब हम 150 को 12 से डिवाइड करेंगे तो नंबर्स जो होंगे वो डेसिमल पॉइंट में आएंगे और डेसिमल पॉइंट में तो हम माला नहीं बना रहे हैं ना, एक होल नंबर है। इसका मतलब ये वाला सिचुएशन जो है वो फुलफिल नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये तो नहीं होगा आंसर। अब हम आते हैं सेकेंड वाले कंडीशन में। सेकेंड हमें गिवन है 155, तो वो भी हम चेक कर लेते हैं क्योंकि हमें एक होल नंबर चाहिए। अब हम आते हैं सेकेंड सिचुएशन में, तो सेकेंड में हमारे पास है 155, तो हमने यहाँ पे इसको इक्वेशन में पुट किया। 155 इक्वल्स टू ये हो जाएगा 12p प्लस 11। अभी ये हो जाएगा 155 माइनस 11 इक्वल्स टू ट्वेल्व पी। 155 में से 11 को हमने माइनस किया तो हमें कितना मिला 144 इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व पी। अब हम यहाँ पे p की वैल्यू निकाल लेते हैं, p इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 144 अपॉन ट्वेल्व। अब इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व वन ज़ा, ये हो जाएगा ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर। इसका मतलब p हमें क्या मिल रहा है, एक होल नंबर मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि 155 फर्स्ट कंडीशन में तो फुलफिल हो गया है। अब हम ये सेकेंड इक्वेशन में ये फुलफिल कर रहा है कि नहीं वो भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे x के प्लेस में हम क्या लिखेंगे 155 इक्वल्स टू सिक्सटीन क्यू प्लस फिफ्टीन। तो ये कितना हो जाएगा 155, इसको हमने इधर शिफ्ट किया तो ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन इक्वल्स टू सिक्सटीन क्यू। अब यहाँ पे इसको हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा 140 इक्वल्स टू सिक्सटीन क्यू। अब हम क्यू की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा 140 अपॉन सिक्सटीन। और आपको पता है कि 140 को हम 16 के टेबल से डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि एक होल नंबर हमें नहीं मिलेगा। इसका मतलब जो ये 155 वाला ऑप्शन था ये भी नहीं हो सकता है। अब हम आते हैं इसकी थर्ड वाले सिचुएशन में 143, इसको भी हम चेक कर लेते हैं। तो इसको चेक करने के लिए वापस से हम इक्वेशन वन में आते हैं क्योंकि हमें सारी जगह चेक करना है। तो फर्स्ट इक्वेशन हमारा क्या था, यहाँ पे x के प्लेस में हम लिखेंगे 143 forty three equals to twelve p plus eleven. अब ये कितना हो जाएगा 143 forty three minus eleven equals to twelve p. 143 में से 11 को हमने माइनस किया तो हमें कितना मिला 132 इक्वल्स टू ट्वेल्व पी। अब हम यहाँ पे p की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो p equals to कितना हो जाएगा 132 अपॉन ट्वेल्व। इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेल्व वन ज़ा, ये हो जाएगा ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व। इट मीन्स p की वैल्यू हमें कितनी मिल गई इलेवन। इसका मतलब फर्स्ट क्राइटेरिया तो फुलफिल हो गया है। अब हम आते हैं इसके सेकंड वाले इक्वेशन में। सेकंड इक्वेशन हमें क्या गिवन था, x equals to sixteen q plus fifteen था। तो अब हम यहाँ पे सेकंड क्राइटेरिया भी चेक कर रहे हैं, तो x के प्लेस में हम कितना लिखेंगे 143 equals to sixteen q plus fifteen. तो ये हो जाएगा 143 minus fifteen equals to sixteen q. 143 में से 15 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 128 इक्वल्स टू सिक्सटीन क्यू। अब हम क्यू की वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 128 अपॉन सिक्सटीन। तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन और ये हो जाएगा सिक्सटीन एट ज़ा। इसका मतलब सेकेंड वाला क्राइटेरिया में भी हमें कंप्लीट होल नंबर मिल रहा है, तो ये भी इसमें पास हो गया है। अब हम आते हैं इसके थर्ड वाले इक्वेशन में। थर्ड इक्वेशन में हमें गिवन है एटीन आर प्लस सेवनटीन। तो यहाँ पे x के प्लेस में हम लिखते हैं 143 equals to eighteen r plus seventeen. तो ये हो जाएगा 143 minus seventeen equals to eighteen r.
143 में से 17 को हमने माइनस किया तो हमें मिला 126 इक्वल्स टू एटीन आर. अब हम आर की वैल्यू निकाल लेते हैं, आर इक्वल्स टू हो जाएगा 126 अपॉन एटीन। अब इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं तो ये हो जाएगा एटीन वन ज़ा और ये हो जाएगा एटीन सेवन ज़ा वन ट्वेंटी सिक्स। अभी देखो यहाँ पे हमें आर इक्वल्स टू कितना मिल गया सेवन, जो कि क्या है एक होल नंबर है, मतलब यहाँ पे तीनों क्राइटेरिया फुलफिल हो रहे हैं। हमें करेक्ट ऑप्शन मिल गया है तो हमें फोर्थ वाले को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम इसको टिक करेंगे, जो 27 का थर्ड ऑप्शन है वो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर 28 में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है the sides forming right angle of a right angle triangle are 7 centimetre and 24 centimetre, find the radius of the circumcircle of the triangle.
तो यहाँ पे हमें राइट एंगल ट्रायंगल के टू साइड्स गिवन है। वन साइड हमें गिवन है सेवन सेंटीमीटर और अनदर साइड हमें गिवन है ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो हमें क्या करना है, हमें फाइंड करना है रेडियस ऑफ द सर्कमसर्कल। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा। जैसे एक राइट एंगल ट्रायंगल है और इसके टू साइड्स हो गए सेवन सेंटीमीटर और ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमें एक सर्कम सर्कल ड्रॉ करना है। तो ये हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। तो ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये क्या है, इसका हाइपोटेनस है। और हाइपोटेनस क्या होगा, इसका डायमीटर होगा। तो सबसे पहले हम इसका हाइपोटेनस फाइंड आउट करेंगे। तो इसको हम लेबल कर देते हैं ए, बी और सी। तो यहाँ पे ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो यहाँ पे हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। और आपको पता है कि ये क्या होता है, A C square equals to A B square plus B C square. Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग ये हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हम सारे वैल्यूज पुट कर देते हैं। ए बी के प्लेस में हम लिखेंगे सेवन का स्क्वायर और बी सी के प्लेस में आ जाएगा ये ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। अब इसको स्क्वायर से हम बाहर निकालेंगे, सेवन सेवन ज़ा forty nine, twenty four into twenty four कितना होगा, फाइव सेवेंटी सिक्स। तो ये हो गया ए सी स्क्वायर की वैल्यू। अभी ये दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव। अभी देखो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है, सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो ये हमने लिख लिया। तो ए सी की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव क्या है, हाइपोटेनस है। और एक्चुअली में हाइपोटेनस क्या है, इसका डायमीटर है। तो अगर डायमीटर ट्वेंटी फाइव है तो रेडियस क्या होता है, रेडियस डायमीटर का हाफ होता है। अब हम क्या करेंगे, हम डायमीटर को हाफ करेंगे। तो वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि डायमीटर इक्वल्स टू ट्वेंटी फाइव। अब हमें क्या करना है, रेडियस निकालना है। तो हम लिख लेते हैं radius equals to diameter upon two. तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी फाइव अपॉन टू। अब इसको यहाँ पे इसको हम रिड्यूस करेंगे तो ट्वेंटी फाइव का हाफ कितना हो जाएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव। हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट के सेक्शन में। तो यहाँ पे आप देखोगे कि सेकंड ऑप्शन में हमें दिया हुआ है ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है every year the population of a town decreases by five percent due to migration of the people. मतलब हर साल किसी टाउन की बात कर रहे हैं, वहाँ पे जो पॉपुलेशन है वो फाइव परसेंट डिक्रीज हो रहा है, मतलब कम हो रहा है। और उसका रीज़न दिया है कि वहाँ पे पीपल जो है वो माइग्रेट कर रहे हैं, माइग्रेट मतलब छोड़ के कहीं बाहर चले जा रहे हैं। In the year two thousand twenty two the population was nine thousand twenty five, मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में जो पॉपुलेशन था वो नाइन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव था।
Find the population of the town in the year 2020। तो हमें यहाँ पे 2022 का पॉपुलेशन दिया हुआ है 9025। एक कंडीशन दी हुई है कि 5% वो कम होता जा रहा है। तो हमें 2020 में पॉपुलेशन कितनी थी ये हमें फाइंड करना है। सबसे पहले हम इसका फर्स्ट ऑप्शन 10,000 लेंगे और उसको चेक करेंगे कि अगर 2020 में पॉपुलेशन 10,000 थी तो वो कंडीशन को फुलफिल कर रहा है कि नहीं। तो हम धीरे धीरे क्या करने वाले हैं, हम 10,000 का 5% निकालेंगे क्योंकि 5% डिक्रीज हो रही है। तो अगर 2020 में पॉपुलेशन 10,000 थी तो उसका 5% डिक्रीज हुआ होगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 5% निकालेंगे 10,000 का। तो ये हमने स्टार्ट किया, 5% मीन्स 5 अपॉन हंड्रेड। ये हम रिड्यूस कर लेंगे टू जीरो से टू जीरोस को, तो जो रिमेनिंग पार्ट है हंड्रेड फाइव सा हो जाएगा 500। इसका मतलब 2020 में 500 क्या हुआ, डिक्रीज हुआ। 500 डिक्रीज क्यों हुआ, क्योंकि 5% डिक्रीज हो रहा था। तो हमने 10,000 में से जब 500 को माइनस किया तो वो हो जाएगी 2021 की पॉपुलेशन 9500, क्योंकि ये सिचुएशन हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो अगर 2021 में 9500 है तो फिर से 5000 उसमें डिक्रीज हुई है, तो 9500 का भी 5% हम निकाल लेंगे। अगेन ये टू जीरो से ये टू जीरोस को हमने कैंसिल किया, 95 में हम 5 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा 475। तो हम क्या करेंगे, अब ये 9500 जो 2021 की पॉपुलेशन है उसमें से हम माइनस करेंगे 475 को, बिकॉज 5% 5% माइनस होता जाएगा। तो ये जब हमने माइनस किया तो 2022 में हमें कितना मिला, 9025, जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन है। इसका मतलब आगे हमको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो 2022 में अगर हमें 9025 नहीं आता तो हम नेक्स्ट वाला ऑप्शन लेते और सेम स्टेप्स को रिपीट करते। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। और अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 30 में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है the denominator of a fraction is greater than its numerator by 6। मतलब जो डिनोमिनेटर है वो ग्रेटर है 6 से। 6 से ग्रेटर का मतलब हम उसको क्या करेंगे, 6 उसमें ऐड करेंगे। सपोज न्यूमरेटर अगर हमने x लिया तो डिनोमिनेटर हम क्या लेंगे, x plus 6। उसके साथ में ही हमें आगे दिया हुआ है if the numerator is decrease by 1, अगर न्यूमरेटर को वन डिक्रीज किया मतलब माइनस वन किया and the denominator is increased by nine, और अगर न्यूमरेटर में हमने नाइन ऐड किया then the new fraction is equivalent with one by two. तो जो नया फ्रैक्शन बनेगा वो इक्वल होगा वन बाई टू का। फाइंड द ओरिजिनल फ्रैक्शन। तो हमें क्या करना है, ओरिजिनल फ्रैक्शन फाइंड करना है। तो जो जो सिचुएशन हमें दी हुई है उसके अकॉर्डिंग हम पहले इक्वेशन क्रिएट करते हैं और उसके बाद न्यू फ्रैक्शन को फाइंड करते हैं। सपोज हमने माना कि न्यूमरेटर x है तो डिनोमिनेटर को हम x प्लस सिक्स लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ग्रेटर देन सिक्स। और उसके बाद न्यूमरेटर में हो जाएगा माइनस वन क्योंकि डिक्रीज हो रहा है वन से, और डिनोमिनेटर में हम प्लस नाइन करेंगे और ये दोनों इक्विवेलेंट है वन बाई टू के। तो यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं, न्यूमरेटर सेम रहेगा, डिनोमिनेटर में सिक्स और नाइन को हम ऐड करेंगे तो हो जाएगा fifteen is equals to one by two. Now यहाँ पे हम इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो आ, ये भी हम कर लेते हैं। टू को हम x माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे इक्वल्स टू वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो जो इक्वेशन है वो सेम रहेगा x plus fifteen. Now x को हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो हो जाएगा two x minus two one ज़ा two equals to right side same रहेगा। नाउ एक्स वाले टर्म्स को हम एक साथ ले आते हैं और नंबर्स को हम एक साथ ले आते हैं। तो टू एक्स में से एक्स को माइनस किया तो हमें मिलेगा x इक्वल्स टू सेवनटीन, मतलब x की वैल्यू हमें मिल गई है सेवनटीन। और ये हो गया न्यूमरेटर, और डिनोमिनेटर कितना था, x प्लस सिक्स था। तो x अगर सेवनटीन है तो x प्लस सिक्स करेंगे, इसका मतलब सेवनटीन प्लस सिक्स हम करेंगे तो हमें कितना मिलेगा ट्वेंटी थ्री। तो हमें अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों मिल गए हैं सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी थ्री। अब इसका ऑप्शन हम चेक कर लेते हैं तो हम देखेंगे कि जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है वो है सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी थ्री, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में। यहाँ पे हमें गिवन है सॉल्व, और सॉल्व करना है हमें, और ब्रैकेट में दिया हुआ है सेलेक्ट टू करेक्ट ऑप्शंस। तो इसका मतलब यहाँ पे टू ऑप्शंस करेक्ट हैं, तो वो दोनों ऑप्शंस को हमें चूज करना है। तो यहाँ पे ये इक्वेशन दिया हुआ है, तो सिंपली हम जैसे सॉल्व करते हैं नॉर्मल इक्वेशन को वैसे इसको सॉल्व करना है। अभी देखो इसको हमें ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए हमें इनके डिनोमिनेटर्स सिमिलर चाहिए, और डिनोमिनेटर को सिमिलर करने के लिए हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम निकालेंगे। तो ये हम निकाल रहे हैं इसका एलसीएम, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री को हमने एज इट इज लिखा, टू वन ज़ा टू, नाउ थ्री वन ज़ा थ्री वन ज़ा। अब यहाँ पे इसका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा सिक्स, इसका मतलब हमें सिक्स जो है ये इसका एलसीएम है। तो three x plus two upon six, ये तो सिक्स है ऑलरेडी। अभी यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर थ्री है, इसको सिक्स करना है, इसका मतलब इसको हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमें इसको न्यूमरेटर में भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
X plus one और टू में भी हम क्या करेंगे, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर में भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये सिक्स मिल जाएगा इक्वल्स टू फाइव। अब इसको हम फिर से रीराइट कर लेते हैं तो three x plus two upon six ये एज इट इज रहेगा प्लस टू टू ज़ा फोर तो यहाँ पे न्यूमरेटर में हो जाएगा four x upon three two ज़ा हो जाएगा सिक्स प्लस एक्स को हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया हो जाएगा three x plus three one ज़ा थ्री अपॉन टू थ्री ज़ा सिक्स इक्वल्स टू फाइव। अभी देखो इनके डिनोमिनेटर सिमिलर हो गए तो डिनोमिनेटर जब सिमिलर होते हैं तो सारे न्यूमरेटर्स को हम ऐड कर सकते हैं। तो सारे न्यूमरेटर को हम प्लस साइन के साथ साथ में लिख लेते हैं और एक कॉमन सिक्स को हम यहाँ पे डिनोमिनेटर के प्लेस में लिख लेते हैं इक्वल्स टू फाइव। अब देखो यहाँ पे जितने भी एक्स एक्स वाले टर्म्स हैं उन सबको हम ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा टेन एक्स और नंबर्स थ्री और टू को हमने ऐड किया तो हमें मिल गया five upon six equals to five. को हम फर्दर सॉल्व करेंगे ten x plus five equals to six five ज़ा थर्टी। तो अब इसको हम लिख सकते हैं ten x equals to thirty minus five. अब यहाँ पे थर्टी में से हम फाइव को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा ट्वेंटी फाइव। अब हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेते हैं तो x equals to twenty five upon ten हम लिख सकते हैं। अब इसे हम फाइव के टेबल से डिवाइड कर लेते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा इसका आंसर। तो हमें यहाँ पे टू ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं तो फाइव अपॉन टू को हम डिवाइड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, वन रिमेनिंग था, डेसिमल पॉइंट लगा के जीरो लगाया तो ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन। तो इसके टू ऑप्शंस कौन कौन से हो जाएंगे, देखो यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है फाइव अपॉन टू और सेकेंड ऑप्शन है टू पॉइंट फाइव, ये दोनों की वैल्यू सेम है तो ये दोनों ऑप्शंस करेक्ट होंगे। तो आपको क्या करना है, सर्कल में वन और टू दोनों को आपको डार्कन करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में हमें दिया हुआ है if an article is sold for rupees one fifty certain loss is incurred. इसका मतलब है कि अगर आर्टिकल को हम वन फिफ्टी रुपीज में सोल्ड कर रहे हैं तो कुछ लॉस हो रहा है, but if the article is sold for rupees two seventy five the profit is one and half times the loss. लेकिन अगर आर्टिकल को टू सेवेंटी फाइव रुपीज में सोल्ड किया जा रहा है तो उस कंडीशन में प्रॉफिट हो रहा है और वो प्रॉफिट कितना है, one and half times the loss, मतलब जो लॉस हो रहा था उसका वन एंड हाफ टाइम है। तो हमें उसका ओरिजिनल प्राइस फाइंड करना है। तो इसको हम लिख सकते हैं let the original price be x.
देखो, यहाँ पे फर्स्ट वाली सिचुएशन में जब 150 में हम सोल्ड कर रहे थे तो हमें लॉस हो रहा था और हमें पता है कि लॉस इक्वल्स टू क्या होता है, cost price minus selling price. तो देखो, तो इसको हम लिख सकते हैं कि loss equals to cost price जो है वो क्या रहेगा, ये हमने सपोज किया था एक्स है, और जो सेलिंग प्राइस है, मतलब सेलिंग प्राइस अगर हमने 150 रखा था तो वो क्या हो रहा था, उसका लॉस हो रहा था। तो ये तो हो गई इसकी फर्स्ट सिचुएशन। अभी सेकेंड सिचुएशन में हमें ये दिया हुआ है कि अगर हम 275 में अगर उसको सेल कर रहे हैं, सेकेंड वाले कंडीशन में क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। तो जब प्रॉफिट होता है तो क्या होता है, selling price minus cost price. तो ये किसका था, one and half times of the loss था। तो ये कंडीशन हमें गिवन थी। तो वन एंड हाफ को हम सॉल्व कर लेंगे तो टू वन ज़ा टू प्लस वन हो जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉइंट टू, जिसे हम लिख सकते हैं वन पॉइंट फाइव। तो वन एंड हाफ के प्लेस पे हम लिखेंगे वन पॉइंट फाइव इंटू लॉस हमने अभी निकाला है एक्स माइनस वन फिफ्टी, तो वो हमने यहाँ पे लिख लिया है। अब इसको हम फर्दर सॉल्व करेंगे, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो 1.5 को हमने x से मल्टीप्लाई किया और ये प्लस माइनस हो जाएगा माइनस। उसके बाद 1.5 को हमने 150 से मल्टीप्लाई किया तो हमें कितना मिला, 225। फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो नंबर्स को हम एक साइड ले आते हैं, 275 ये हो जाएगा प्लस 225, इसका साइन चेंज हो जाएगा और ये हो जाएगा 1.5x और ये, ये हो जाएगा प्लस एक्स। इसको हमने ऐड किया तो ये हो जाएगा 500, ये दोनों को हमने ऐड किया तो हमें मिलेगा 2.5x। अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, 500 अपॉन 2.5। अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा 500 और ये डेसिमल पॉइंट को हम हटाएंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे इसको 10 से, तो ये हो जाएगा 25 वन ज़ा 25 टू ज़ा और ये हो जाएगा 0। अब ये क्या बाकी है, 20 और 10, इसको हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 200 और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम आते हैं क्वेश्चन पेपर में। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो ऑप्शन 4 है ये हमें दिया हुआ है 200 और ये हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 33 में। यहाँ पे हमें गिवन है सिंप्लीफाई। तो इस तरीके के क्वेश्चन हमने चैप्टर नंबर 6 में ऑलरेडी सॉल्व किए हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ हम 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 6 से और यहाँ कुछ नहीं है मतलब 1 को हम 30 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब हम 6 को 2 से करेंगे तो हमें मिलेगा 12 और हमें 12 के फैक्टर्स लिखने हैं। फैक्टर्स लिखने हैं जिन्हें प्लस या माइनस करने पे हमें 7 मिल जाए। तो ये हम कर लेते हैं इसको 3 और 4, क्योंकि 3 और 4 को हम ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 7। वैसे ही हमने डिनोमिनेटर में 30 के भी फैक्टर्स लिख लेते हैं जिससे हमें 13 मिल जाए। तो यहाँ पे इसके फैक्टर्स लिखेंगे 15 और 2।
क्योंकि फिफ्टीन टू ज़ा हो जाएगा थर्टी। इसको हम लिखेंगे माइनस फिफ्टीन और प्लस टू, तो ये हो जाएगा थर्टीन। तो चलो अब इसके फैक्टर्स को हम इसमें ऐड करते हैं। तो ये हम लिख लेते हैं two x square plus seven x के प्लेस में हम लिखेंगे three x plus four x plus six. Denominator में हम लिख सकते हैं x square minus fifteen x plus two x minus thirty. अब इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम इसका कॉमन लेते हैं, तो कॉमन हम ले सकते हैं यहाँ पे x और ब्रैकेट के अंदर हमारे पास रहेगा टू एक्स प्लस थ्री। यहाँ पे हम कॉमन लेंगे टू, तो ये रहेगा प्लस टू, ब्रैकेट के अंदर बचेगा यहाँ पे two x plus three. Now denominator में भी हम कॉमन ले लेते हैं, x हमने कॉमन लिया तो हमारे पास बचेगा x minus fifteen और यहाँ पे हम ले सकते हैं कॉमन टू, तो डिनोमिनेटर में क्या बचेगा x minus fifteen, because two में फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा थर्टी हो जाएगा। अभी देखो इसको हम लिख सकते हैं x प्लस टू और दोनों में से एक कॉमन ले लिया टू एक्स प्लस थ्री और सेम डिनोमिनेटर में भी हम लिख सकते हैं x प्लस टू और यहाँ पे कॉमन ले लेंगे x minus fifteen. अभी देखो x प्लस टू से x प्लस टू को हम कैंसिल कर देंगे तो हमारे पास क्या बाकी है two x plus three upon x minus fifteen और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम आते हैं कि ये कौन से ऑप्शन में है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ऑप्शन वन जो है two x plus three upon x minus fifteen, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में। यहाँ पे हमें गिवन है to complete a job A requires twelve days, for the same job B requires twenty days to complete the job. Both of them work together for three days and then A left the job. To complete the remaining job how many days B will require. तो यहाँ पे कोई जॉब है, वर्क है जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो वो सेम जॉब ए ट्वेल्व डेज में कंप्लीट करता है, बी उस सेम जॉब को ट्वेंटी डेज में कंप्लीट करता है। जब वो दोनों ने वर्क टुगेदर किया, साथ में काम किया तीन दिन के लिए, और उसके बाद A left the job, A ने वो जॉब को छोड़ दिया, तो जो बचा हुआ रिमेनिंग जॉब है उसको बी कितने दिनों में कंप्लीट करेगा वो हमें फाइंड करना है। देखो इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम सपोज करते हैं कि जो वर्क डन है उसे हम W से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हम लिख लेते हैं let the work done be W। W से हम वर्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो A जो है वो वर्क को ट्वेल्व डेज में कंप्लीट करता है और B जो है वो सेम वर्क को या जॉब को ट्वेंटी डेज में कंप्लीट करता है। तो वो दोनों ने मिल के काम किया था, दे बोथ वर्क टुगेदर, तो A प्लस बी मतलब दोनों के वर्क को हम ऐड कर सकते हैं W upon twelve plus W upon twenty. अब यहाँ पे W कॉमन है तो ये हम ले सकते हैं इसको कॉमन।
इन ब्रैकेट यहाँ पे क्या बच जाएगा, one upon twelve plus one upon twenty, क्योंकि डब्ल्यू को यहाँ पे हमने कॉमन ले लिया था। नाउ अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम work done in three days, मतलब थ्री डेज में कितना काम हुआ है वो हम सबसे पहले निकालेंगे, उसके बाद हम रिमेनिंग वर्क निकालेंगे। तो हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। किसको मल्टीप्लाई करेंगे, जो ए और बी का वर्क है ना, ए प्लस बी हमने अभी निकाला था, तो वो हम सबसे पहले लिख लेंगे। तो ये हमने लिख लिया। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर को सिमिलर करना है। तो ट्वेल्व और ट्वेंटी का हमें एलसीएम पता होना चाहिए, तो सेपरेटली आप निकाल सकते हो। तो एलसीएम कितना होगा इसका, सिक्सटी होगा। तो डिनोमिनेटर को हमें क्या करना होगा, सिक्सटी बनाना होगा। तो हम यहाँ पे इसे फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और सेकेंड वाले केस में इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले हम डिनोमिनेटर को सिमिलर कर लेते हैं, उसके बाद फर्दर सॉल्व करेंगे। तो ये हो जाएगा three into W in bracket ये हो जाएगा वन फाइव ज़ा फाइव, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी प्लस वन थ्री ज़ा थ्री, ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, थ्री इंटू डब्ल्यू। इसको हम ऐड कर लेते हैं five plus three upon sixty equals to three W और फाइव प्लस थ्री हो जाएगा एट अपॉन सिक्सटी। इसको फर्दर हम फोर के टेबल से डिवाइड कर लेते हैं। फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर और ये हो जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो अब जो हमारे पास रिमेनिंग पार्ट है वो हम लिख लेते हैं और ये थ्री से भी इसको डिवाइड कर सकते हैं, थ्री वन ज़ा और ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो हमारे पास कितना बाकी है यहाँ पे, टू डब्ल्यू अपॉन फाइव। ये टू डब्ल्यू अपॉन फाइव क्या है यहाँ पे, work done in three days. Now work left मतलब कितना काम बाकी है। तो वर्क लेफ्ट मतलब जो उसका टोटल वर्क है उसमें से हम थ्री डेज के वर्क को माइनस करेंगे। तो ये कितना हो जाएगा, फाइव में से डब्ल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा five W minus two W upon five. अब यहाँ पे फाइव डब्ल्यू में से टू डब्ल्यू को माइनस किया तो हमें मिलेगा थ्री डब्ल्यू अपॉन फाइव। तो ये क्या हो गया, वर्क लेफ्ट मतलब कितना काम बाकी है। Now days required by B, B को कितने दिन लगेंगे ये हमें पता करना था। तो ये अभी कितना निकला था, थ्री डब्ल्यू अपॉन फाइव, तो ये था डेज लेफ्ट और अपॉन हम लिख सकते हैं कि बी को कितना डेज लगने वाला है। तो ये हो जाएगा थ्री डब्ल्यू अपॉन फाइव और बी हमने स्टार्टिंग में निकाला था ना कि डब्ल्यू मतलब वर्क करने में ट्वेंटी डेज लगने वाले थे बी को, तो वो हमने बी की वैल्यू लगी। अब इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखो जो डिनोमिनेटर में होता है ना उसका ऑपोजिट साइड में वो चला जाता है,
जो वैल्यू डिनोमिनेटर में है वो न्यूमरेटर में चली जाती है।
तो यहाँ पे इसको हमने रीअरेंज कर लिया।
जो फाइव था वो नीचे आ गया और ट्वेंटी यहाँ पे ऊपर चला गया। इसको हमने रिड्यूस कर लिया, फाइव वन ज़ा फाइव फोर ज़ा, और ये डब्लू से डब्लू को हमने कैंसिल कर लिया तो हमें कितना मिला, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, और ये हो जाएगा इसका आंसर कि बी को ट्वेल्व डेज रिक्वायर्ड होंगे उस रिमेनिंग वर्क को कंप्लीट करने के लिए। तो देखो यहाँ पे जो इसका थर्ड वाला ऑप्शन है ना ट्वेल्व, ये हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन। इसको आप प्रैक्टिस करेंगे और ध्यान से समझेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में। यहाँ पे हमें गिवन है Mrs Desai purchased thirty tables, out of that she sold twenty five tables and receive the same amount which she had spend to purchase thirty tables. Find the percentage of profit और लॉस इन दिस ट्रांजेक्शन। तो मिसेस देसाई ने टोटल थर्टी टेबल्स खरीदे, जिसमें से ट्वेंटी फाइव को उन्होंने सेल कर दिया और सेल करने में उन्हें जो अमाउंट मिला तो वो अमाउंट उतना ही था जितना थर्टी टेबल्स को जब उन्होंने बाय किया था तो उन्हें जितना लगा था वो। तो हमें क्या करना है कि ये जो ट्रांजैक्शन हुआ है उसमें परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट है या लॉस है वो हमें फाइंड करना है। सपोज सेलिंग प्राइस भी एक्स, तो हमने सपोज किया कि सेलिंग प्राइस अगर एक्स है तो कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव जो है आउट ऑफ थर्टी टेबल्स हमने सेल किए थे तो उसको हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। अभी हमें परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालना है, तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, profit upon cost price multiply by hundred, तो ये इसका फॉर्मूला होता है। तो अभी हमें क्या करना है, प्रॉफिट निकालना है। तो प्रॉफिट हमें पता है प्रॉफिट इक्वल्स टू क्या होता है, selling price minus cost price. तो अब हम यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे। तो प्रॉफिट हमें सेलिंग प्राइस में कितना दिया हुआ है, एक्स माइनस कॉस्ट प्राइस हमें हमने लिया था twenty five upon thirty into x upon cost price के प्लेस में हम लिखेंगे twenty five upon thirty x multiply by hundred. अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स को हमने कॉमन लिया तो ये हो जाएगा one minus twenty five upon thirty और इसको हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हम एज इट इज लिखेंगे मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। नाउ अभी इसको एक्स और एक्स को हम डिवाइड कर सकते हैं। तो अब हमारे पास न्यूमरेटर में है one minus twenty five upon thirty और डिनोमिनेटर में है twenty five upon thirty multiply by hundred. को फाइव के टेबल से रिड्यूस कर लेते हैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। नाउ ये हो जाएगा सिक्स वन ज़ा सिक्स माइनस फाइव किया तो हमें कितना मिलेगा वन अपॉन सिक्स और डिनोमिनेटर में हमारे पास रहेगा five upon six multiply by hundred. और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जो डिनोमिनेटर होता है वो शिफ्ट हो जाता है, तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन फाइव जो है वो एज इट इज रहेगा और दोनों के डिनोमिनेटर एक्सचेंज हो जाएंगे।
तो ये मल्टीप्लाई बाय सिक्स ही रहेगा इंटू हंड्रेड। अब हम क्या करेंगे, ये सिक्स से ये सिक्स को हम कैंसिल करेंगे तो हमारे पास क्या बाकी रहेगा, हंड्रेड में हमने वन को मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन फाइव। अब इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा टेन और ये हो जाएगा ज़ीरो। तो अब हमें परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट मिल गया है जो है ट्वेंटी परसेंट। अब हम आते हैं क्वेश्चन पेपर में, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो सेकंड वाला ऑप्शन है ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट का, ये हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन। आज के वीडियो में इतना ही, अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।